Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं मूंग दाल का चिल्ला, जो कि प्रोटीन से भरपूर होता है। और इसके लिए हमने लिया है एक कटोरी ये मूंग ली थी खड़ी, जिसको हमने रात भर भिगोया है। तो ये भीग के डबल हो चुकी है और ये देख सकते हैं कितने अच्छे से फूल गई है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसको बनाने के लिए हमने लिया है ये कुछ काट के प्याज लिए हमने, एक बड़ा प्याज काटा है, हरी मिर्च दो तीन काटी है, लहसुन की कलियाँ और ये अदरक लिया है हमने। तो सबसे पहले हम मूंग दाल को पीस के तैयार करेंगे। तो इसको हम सबसे पहले पीस लेते हैं। तो इसके लिए हमने एक मिक्सी का जार लिया है और इसमें हम आधी मूंग को अभी पहले पीस रहे हैं, आधी मूंग को बाद में पीसेंगे। आप चाहें तो एक साथ मूंग को पीस सकते हैं। और ये देखिए हमने इसको आधा ले लिया है इसमें और अब हम इसमें डाल देते हैं ये जो हमने खड़े लहसुन रखे थे वो डाल दे रहे हैं हम आधे, और ये अदरक के टुकड़े डाल दे रहे हैं और आधे हमने इसके लिए बचा के रख लिए हैं। तो फ्रेंड्स, हमको इसको बहुत गाढ़ा पेस्ट नहीं बनाना है, हमको थोड़ा पतला ही रखना है। तो इसमें हम डालेंगे पानी। तो इसमें हम पहले नमक डाल दे रहे हैं। तो ये हमने आधा चम्मच नमक डाला है, आप चाहें तो बाद में भी नमक डाल सकते हैं, तो मैंने इसमें पहले ही डाल दिया है। तो चलिए अब इसको पीस लेते हैं। तो इसमें आप चाहें तो आधा कप पानी मिला लें या तो बाद में मिला लें। तो चलिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको पीस के तैयार कर लिया है। तो ये पिस चुका है अच्छे से और अब इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में। तो ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा ना गाढ़ा है ना पतला है, बस इसी तरह का हमें चाहिए मिक्स। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग। मसाले आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। मैं इसमें थोड़े से ही मसाले ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए डाल रही हूँ। तो ये हमने लिया है पिसा हुआ भुना जीरा, तो ये हमने आधी चम्मच डाला है इसमें। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें जो हमने काट के रखी है ये हरी मिर्च। आप चाहें तो इसी के साथ ही मिक्स मिर्च को पीस सकते हैं। और इसमें डाल दे रही हूँ प्याज और इसको बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये कितना गाढ़ा है। तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए। तो चलिए अब हम तवे को गर्म कर लेते हैं। तो आप चाहें तो लोहे के तवे पे भी बना सकते हैं, पर थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। तो मेरे पास ये नॉन स्टिक पैन है तो मैं इसमें बना रही हूँ और तो इसको मीडियम हाई पर रखें, रखेंगे गैस को। तो फ्रेंड्स, हम इसमें डाल रहे हैं इसमें एक चम्मच के करीब तेल। तो आप कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं, सरसों का, रिफाइंड ऑयल, मूंगफली का तेल। और इसको हम अच्छे से ग्रीस कर ले रहे हैं। अब हम तवे को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए तवा हमारा गर्म हो चुका है और अब हम डालेंगे इस पे बैटर। तो आप जिस तरह का चाहें, छोटा या बड़ा, आप उस हिसाब से बना सकते हैं अपने हिसाब से। तो इसमें मैं तीन चम्मच बैटर डाल रही हूँ और इसको फैला देंगे, जितना पतला हो सकेगा उतना पतला होने तक। तो ये बहुत ही टेस्टी भी बनता है। तो फ्रेंड्स, ये हेल्दी होने के साथ साथ आपको टेस्ट के साथ भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। तो ये देखिए, ये सिक के एक तरफ से तैयार हो गया है। अब हम इसको पलट देते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा ये सिक के तैयार हुआ है। अब हम इस पर लगा देंगे थोड़ा सा ऑयल। आप चाहें तो इस पर घी भी लगा सकते हैं। तो इसको हम इस तरह से लगा सकते हैं और आप चाहें तो इसमें कुछ भी ना लगाएं और ऐसे भी ये बन के तैयार हो जाएगा, क्योंकि हमने नॉन स्टिक पैन लिया है तो इसमें कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं। लेकिन ये ऐसे बहुत सूखा सूखा सा लगता है, तो मैं इसमें दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा तेल लगा दूँगी। और इसको उलट पुलट के दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। और इसी तरह से हम अपने सारे चिल्लों को बना लेंगे। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा ये उस साइड से भी सिकने लगा है और ये बड़ों से लेके बच्चों तक को सबको पसंद आने वाला है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिए। तो ये देखिए एक बन के तैयार हो गया है और और हम बना लेते हैं इसी तरह से।
तो इसको भी हम पलट देंगे और इस पर लगा देते हैं फिर से ऑयल। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी सिक के तैयार हो चुका है और ये हमारी हो गई प्लेटिंग। तो आप किसी भी चटनी के साथ, हरी धनिया की चटनी के साथ, सॉस के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। Thanks for watching. मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।